ट्रेडिंग में अगर आपने जोन आइडेंटिफाई करना सीख लिया तो आपका जो ट्रेडिंग वो बहुत ही स्मूथ होगा। आपका जो एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस कभी भी रॉन्ग नहीं होगा। हम क्या करते हैं, हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और उस लाइन को हम बोलते हैं Support. ऊपर एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और हम उसे बोलते हैं Resistance. तो क्या होता है, जब Support में होता है तब हम बाय करने की कोशिश करते हैं और जब Resistance में होते हैं तब हम सेल करने की कोशिश करते हैं। ये एक सिंपल स्ट्रेटजी है और ये सबको पता है, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं होता। एक पूरा का पूरा जोन होता है, एक Selling zone होता है और एक Buying zone होता है। अगर हमने Buying zone को अच्छे से आइडेंटिफाई कर लिया तो हमारा जो बाइंग होगा वो बहुत ही स्मूथ होगा, परफेक्ट होगा। उसी तरह अगर हमने सेलर जोन भी आइडेंटिफाई कर लिया तो उसमें भी हमारा जो एंट्री वो स्मूथ होगा। तो इसी तरह हमारा मेन ट्रेडिंग में मोटिव होता है कि जोन आइडेंटिफाई करना, ना कि Support और Resistance, ना कि एक लाइन पे पूरा ट्रेड लेना। तो लाइन पे क्या होता है, कभी कभी आप मार्केट को अगर अच्छे से देखते हो तो आ, हम सोचते हैं कि नहीं ये Resistance है या हमारा जो टारगेट यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। टारगेट से पहले कभी कभी घूम जाता है और हम उसे समझ ही नहीं पाते कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो इसी तरह Support के साथ भी ऐसा होता है। तो अगर आपने जोन को समझ लिया कि हाँ इसमें बायर है, इसमें बड़े प्लेयर आएंगे और इसमें हम अपना जो एंट्री वो बना सकते हैं, या सेलिंग के साइड में भी जैसे जैसे होता है, जैसे अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा सेलिंग चल रहा है, तो अगर हमने Selling zone को आइडेंटिफाई कर लिया कि ये Selling zone है, यहाँ पे जब मार्केट रहेगा तब मार्केट में हम सेलिंग देख सकते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज का ये वीडियो बहुत नॉलेजेबल होगा क्योंकि एक व्यक्ति ने बोला था कि उनको Support और Resistance के ऊपर वीडियो चाहिए था, तो मैंने सोचा इसका एडवांस मेथड दे देती हूँ, क्योंकि इस सिंपल मेथड तो सबको पता है Support और Resistance कैसे ड्रॉ करते हैं और उसमें कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, बट जोन के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलिए मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे।
पहले हम इस पॉइंट को कवर अप करेंगे, वो है आइडेंटिफाई the zone. Zone को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं और उसमें ट्रेड करते हैं। उसके पहले मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, आप Support और Resistance का मतलब क्या समझते हो? ऊपर के लेवल में अगर एक स्टॉक्स बार बार रिटेस्ट करता है तो वहाँ पे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं और उसी का नाम हम दे देते हैं Resistance. ठीक उसी तरह नीचे का एक लेवल है, उस लेवल में बार बार एक स्टॉक रिटेस्ट फेस कर रहा है तो उसका नाम हम देते हैं Support. ऐसे ही हम क्या करते हैं, Support और Resistance को आइडेंटिफाई करते हैं। अगर एक स्टॉक्स को हम Support में बाय करते हैं तो हम क्या करते हैं, इनिशियल जो Resistance है वहाँ पे हम अपना जो प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करते हैं, मतलब जो Resistance है वो हमारे लिए हो जाता है टारगेट। ठीक उसी तरह अगर एक स्टॉक्स को हम Resistance पे सेल करते हैं, शॉर्ट सेलिंग करते हैं, तो इनिशियल जो Support है वो हमारे लिए हो जाता है टारगेट। तो ऐसे ही हम क्या करते हैं, Support और Resistance को आइडेंटिफाई करते हैं। सिंपल भाषा में हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं ऊपर लेवल में और नीचे लेवल में हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं। ऊपर का जो लेवल है उसको हम बोलते हैं Resistance और नीचे का जो लेवल है उसको बोलते हैं हम Support, सिंपल में। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एडवांस लेवल के बारे में कि हमें Support और Resistance नहीं, हमें जोन आइडेंटिफाई करना है। कैसा जोन? सेलर और बायर जोन। अगर हमने सेलर और बायर जोन को अच्छी तरह से आइडेंटिफाई कर लिया तो हम क्या कर सकते हैं, उसमें ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अगर एक एग्जांपल दूँ तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे कि एक स्टॉक्स कंसोलिडेशन कर रहा है तो उसमें क्या कर रही हूँ मैं, बाइंग प्लान कर रही हूँ, तो इसका जो Resistance है उसका है अस्सी, ठीक है। तो अस्सी में बाय कर लिया मैंने स्टॉक्स को। अभी मेरा जो टारगेट है वो है इनिशियल Resistance और वो कहाँ पे है, हंड्रेड के लेवल पे है। तो मैंने सोचा कि मैं हंड्रेड के लेवल पे मैं ये जो स्टॉक्स वो बुक करूँगी, लेकिन स्टॉक ने क्या किया, स्टॉक पचानवे के लेवल से घूम गया और मैं यहाँ पे कंफ्यूज हो गई कि पचानवे के लेवल से क्यों घूम गया, मुझे तो इसको हंड्रेड में बुक करना है और मैं होल्ड करती रह गई। और यहाँ से क्या हुआ, मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया। क्योंकि स्टॉक मार्केट में हमें पेशेंस सिखाते हैं, हमें पेशेंसली बैठना पड़ता है। जब स्टॉक्स नीचे आता है तब हम होल्ड करने की कोशिश करते हैं टारगेट तक, और बहुत सारे लोग बीच में ही एग्जिट करते हैं। तो ये होता है बाइंग के बाइंग में। मैं अगर आपको सेलिंग में भी दिखाऊं, अगर एक स्टॉक्स को हम Resistance पे शॉर्ट कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं, जो इनिशियल Support है उसमें हम बुक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो जो स्टॉक्स वो स्टॉक्स नीचे आता ही नहीं, Support तक आता ही नहीं और स्टॉक्स ऊपर से ही घूम जाता है। और यहाँ पर भी हम सेम कंफ्यूज होते हैं, हमें ऐसा लगता है हम जो स्टॉक्स बाय करते हैं उसमें हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है, नहीं तो हमारा टारगेट हिट नहीं होता। तो इसमें हम बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट फील करते हैं। बार बार अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है तो उसमें डिमोटिवेट होना एकदम आम बात है, लेकिन हमें इस चीज़ को समझना होगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको समझाया पचानवे और हंड्रेड का जो लेवल है, इसमें क्या हुआ, इसमें हम दो लाइन ड्रॉ करेंगे जिसको हम बोलेंगे एक जोन। वो था क्या था, वो एक सेलर जोन था, इसलिए इस लेवल से क्या हुआ, मेरा जो स्टॉक्स है उस लेवल से घूम गया। ठीक उसी तरह अगर हमने सेलर जोन को आइडेंटिफाई कर लिया तो हम क्या कर सकते हैं, हम अपना जो ट्रेड टाइम पे एग्जिट कर सकते हैं। मैं आपको अभी दिखाऊंगी buyer zone. Buyer zone actually क्या है, क्योंकि बेसिकली हम क्या करते हैं, ज़्यादातर हम बाइंग करने की कोशिश करते हैं, हम स्विंग बाई करते हैं, नहीं तो हम इंट्राडे बाइंग करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये है टोटली बायर जोन। तो यहाँ पे क्या होता है, अगर स्टॉक एक लेवल से बार बार ऊपर जा रहा है तो उसी लेवल से आके फिर से वो ऊपर जाने की कोशिश करता है। अगर वो बीच में आता है ठीक उसी तरह फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाने की कोशिश करता है। तो इस जोन को हम क्या बोलेंगे, ये है पूरा का पूरा जोन। मतलब जो बिग प्लेयर है वो क्या करते हैं, एक जोन में अपना जो ट्रेड वो पंच करते हैं। ऐसा नहीं कि एक लेवल है यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करते हैं और वहाँ पे अपना ट्रेड पंच पंच करते हैं, ऑब्वियसली not. उनका एक पूरा का पूरा जोन होता है। जो लाइन ड्रॉ करने का कॉन्सेप्ट है वो तो हम रिटेलर ही करते हैं, लेकिन जो बड़े प्लेयर है वो क्या करते हैं, जोन को आइडेंटिफाई करते हैं और उसी जोन में अपना जो पोजिशन वो बिल्डअप करते हैं। जैसे कि इस जोन में वो अपना जो ट्रेड वो पंच करते हैं। तो आपको उस जोन को आइडेंटिफाई करना आना होगा कि ये कौन सा जोन है, ये बायर जोन है या सेलर जोन है। तो मैं आपको इसको कैंडल के हिसाब से भी समझाती हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो। अगर आप अच्छे से स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आपको ये पॉइंट क्लियर करना होगा। जैसे ही हम जब स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो हम वीकली कैंडल को बहुत ज़्यादा फोकस देते हैं, तभी आपको ये जोन का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा। हम क्या करते हैं, जो लो है उसमें हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ये लो हमारे लिए क्या है, Support है, इसमें हम बाइंग करते हैं। लेकिन उसका जो बॉडी उसको भी हमें क्या करना होगा, लाइन ड्रॉ करना होगा उसमें। मतलब ये बॉडी जहाँ से ओपन हुआ और जो लो है ये पूरा का पूरा एक जोन है। जब ये स्टॉक्स फिर से मतलब फिर से जब वीकली ओपनिंग होगा, जब फिर से ये नीचे आएगा तभी हमें समझना होगा ये फिर से बाय होगा, इस लेवल से फिर से बाय होगा। अगर ये जोन ब्रेक कर देता है तो हम सोचेंगे कि हाँ इसमें जो बायर अभी इंटरेस्टेड नहीं है।
मैं अगर आपको ये ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन का कॉन्सेप्ट समझाऊं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो। अगर एक स्टॉक क्या करते हैं, कंसोलिडेशन करते हैं, तो हम क्या करते हैं, ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन के लिए वेट करते हैं। जब एक स्टॉक एक लेवल के बाद ब्रेक करते हैं तो हम सोचते हैं कि इसने ब्रेकआउट कर लिया, अभी हमें इसमें ट्रेड पंच करना चाहिए। ठीक उसी तरह एक अगर स्टॉक कंसोलिडेशन कर रहा है और नीचे का जो सपोर्ट वो ब्रेक करता है, तब हम बोलते हैं इसने ब्रेकडाउन कर लिया, अभी हमें इसमें शॉर्ट सेलिंग करना चाहिए। तो ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन का कॉन्सेप्ट यही इस्तेमाल होता है। आपको सिर्फ क्या करना होगा, जोन को आइडेंटिफाई करना होगा, कौन सा क्या जोन है, ये सेलर जोन है या बायर जोन है। इस लेवल से बार बार क्या हो रहा है, सेलिंग हो रहा है, इस लेवल से बार बार जो स्टॉक्स है वो resistance फेस कर रहा है, क्या कर रहा है। सेम उसी तरह अगर एक स्टॉक्स बार बार एक लेवल से बाई हो रहा है कि इस लेवल से क्या है, इस लेवल में क्या है जो इस लेवल से बार बार बाई हो रहा है, तो इस जोन को आपको आइडेंटिफाई करना होगा, ये कौन सा जोन है, बायर जोन है या सेलर जोन। अगर आपने इस जोन को आइडेंटिफाई कर लिया तो किसी भी स्टॉक्स में आप क्या कर सकते हो, बहुत अच्छे से ट्रेड कर सकते हो। तो मैंने आपको दो जोन के बारे में बता दिया, एक है बायर जोन और एक है सेलर जोन। अभी हम तीसरे जोन के बारे में बात करेंगे, वो है कंसोलिडेशन जोन। ये एक और एक जोन है, वो है कंसोलिडेशन। कंसोलिडेशन में क्या होता है, एक स्टॉक अगर एक जोन में फंस गया तो उसी में क्या होता है, कंसोलिडेशन करना स्टार्ट करते हैं, जिसको हम बहुत सारे लोग डार्वस थ्योरी बोलते हैं। अगर आप डार्वस थ्योरी के बारे में पता नहीं है तो आप उस बारे में पता कर लीजिए, मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगी डार्वस थ्योरी के ऊपर। डार्वस थ्योरी में क्या होता है, एक बॉक्स में एक स्टॉक्स फंसा हुआ होता है, एक हम क्या करते हैं, बॉक्स ब्रेकआउट के लिए वेट करते हैं। जब ऊपर साइड में ब्रेकआउट करते हैं तब हम बाइंग पोजीशन बनाते हैं, जब नीचे के जो सपोर्ट है वो ब्रेक करता है तब हम क्या करते हैं, सेलिंग पोजीशन बिल्डअप करने की कोशिश करते हैं। तो ये है पूरा का पूरा बॉक्स थ्योरी। बॉक्स थ्योरी के ऊपर मैं डिटेल वीडियो वीडियो बनाऊंगी ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से पता होगा। लेकिन आपको ये अच्छे से मालूम हो गया होगा कि एक्चुअली जोन क्या है, बायर और जोन बायर और सेलर जोन को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। मैं आपको अभी एग्जांपल के सहारे समझाऊंगी ताकि आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो। मैं आपको ले जा रही हूँ अभी बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर होगा। अगर कल का दिन देखें तो कल के दिन में क्या हुआ, बैंक निफ्टी ने एक बहुत अच्छा पंच दिया नीचे से, लेकिन आज के दिन में अगर हम बैंक निफ्टी को देखें, बैंक निफ्टी एक जोन में फंसा है, इसमें कंसोलिडेशन कर रहा है बैंक निफ्टी। तो इसमें क्या होता है, इसमें हम ट्रेड नहीं करते। इसमें जो सेलर होता है वो क्या करते हैं, सेलर क्या करते हैं, हेज पोजिशन बनाने की कोशिश करते हैं। सेलर ऊपर से भी शॉर्ट करते हैं और नीचे भी से भी शॉर्ट करते हैं, मतलब मार्केट को बीच में रखने की कोशिश करते हैं। तो इसमें जब थीटा डीके होता है तो थीटा डीके का जो पॉइंट उनको मिलता है। तो इसी तरह अगर आप ऑप्शंस में करते हो तो ऑप्शंस में आपको ये पॉइंट अच्छे से मालूम होगा कि आप कैसे हेज पोजीशन बनाते हो। मैं तो हेज नहीं करती, बट मुझे ये जो कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट के बारे में पता है। तो बैंक निफ्टी को अगर हम देखें तो बैंक निफ्टी अभी एक कंसोलिडेशन जोन में है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम फिलहाल इसमें ट्रेड करने की कोशिश नहीं करते। अगर आप एक जोन पे, अगर आप कंसोलिडेशन जोन पे बार बार ट्रेड करो तो उसमें आपका स्टॉप लॉस हिट होना लाजमी है। तो आपको ये देखना होगा। अभी जो बैंक निफ्टी थोड़ा नीचे आने की कोशिश कर रहे हैं, जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं करता तब तक हम क्या नहीं करते, उसमें ट्रेड पंच नहीं करते। तो ये बैंक निफ्टी का पूरा एनालिसिस है। आपको आप इसमें आवरली देख सकते हो, डेली देख सकते हो, मंथली देख सकते हो। तो ये जो बैंक निफ्टी का जोन है ये पूरा का पूरा जोन अभी कंसोलिडेशन जोन में है, क्योंकि बैंक निफ्टी पे क्या हुआ, नीचे से ऊपर जाने की पंच किया, बट ये जो जोन है अभी इस जोन में बैंक निफ्टी फंसा हुआ है। तो ये आपको समझना होगा कि बैंक निफ्टी कहाँ पे है। अगर आप ऑप्शंस पे ट्रेड करते हो तब तब आपको इस पॉइंट को अच्छे से देखना होगा कि निफ्टी कहाँ पे है, बैंक निफ्टी कहाँ पे है, अभी निफ्टी कौन से जोन पे है। अगर निफ्टी में आपको दिखाऊँ तो निफ्टी क्या हुआ, इस जोन से, ये जो जोन है निफ्टी का, ये जो पूरा बायर जोन है, इसलिए इस जोन से निफ्टी क्या हुआ, फिर से ऊपर जाने की कोशिश की, मतलब यहाँ से रिवर्स हुआ निफ्टी।
तो आपको ऊपर के लेवल से आपको सेलर जोन भी आइडेंटिफाई करना होगा और बायर जोन भी आइडेंटिफाई करना होगा। जो ऑप्शंस करते हैं उनके लिए यही पॉइंट बेस्ट रहेगा। अभी मैं स्टॉक्स में दिखाती हूँ ताकि आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो। ये है जी एम डी सी का चार्ट। जी एम डी सी में आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर होगा। जी एम डी सी से अगर आप अच्छे से एनालिसिस करते हो, मैं आपको इसमें डेली टाइम फ्रेम में दिखाती हूँ, तो डेली टाइम फ्रेम आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर होगा। ये जो जोन है, ये जो जी एम डी सी का जोन है, ये पूरा आपका पूरा बायर जोन है। अभी जी एम डी सी जो है वो Buying zone में फंसा हुआ है। मतलब ये जब नीचे आता है, नीचे में क्या होता है, जो बायर है वो लोग इंटरेस्टेड हो जाता है बाय करने के लिए, इसीलिए जी एम डी सी को ऊपर जाने में पुश करते हैं। तो अभी अगर हम जी एम डी सी को देखें तो हमें क्या लग रहा है, ये Buying zone में है, अभी ये Buying zone में फंसा हुआ है। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं करता तब तक हम इस पर ट्रेड प्लान नहीं कर सकते। तो आप इसमें देख सकते हो, इसमें आप कैंडल भी देख सकते हो, आप इसमें क्या कर सकते हो, इसमें वॉल्यूम भी इंडिकेटर लगा सकते हो। वॉल्यूम अगर आप लगाते हो तो ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो, वॉल्यूम में आपको दिख जाएगा। अगर आप देखते हो तो इसमें जो वॉल्यूम बन रहे हैं बहुत अच्छे वॉल्यूम बन रहे हैं। तो वॉल्यूम क्या बता रहा है, ये जो स्टॉक्स है इसमें बड़े बड़े प्लेयर इंटरेस्टेड है, इसलिए वॉल्यूम में भी ये चीज़ देखने को मिल रहा है। तो जी एम डी सी में आपको दिखा दिया। और बहुत सारे स्टॉक्स है, मैं आपको अगर और स्टॉक्स दिखाती हूँ तो रेडिंग टॉप में आपको ये चीज़ देखने को मिलेगा। अगर रेडिंग टॉप में आप देखते हो ठीक उसी तरह ये जो लेवल है, इस लेवल पर हमें क्या देखने को मिल रहा है, अगर मैं आपको दिखाती हूँ ये जो लेवल है, इस लेवल से क्या हुआ, रेडिंगटन में बाई देखने को मिला। पहले इस लेवल से बाई हुआ, जो लेवल है नवंबर में बाई हुआ, मतलब दो हज़ार तेईस नवंबर उसमें बाई हुआ, दो हज़ार बाईस नवंबर में बाई हुआ, फिर ऊपर गया, फिर कंसोलिडेशन हुआ, फिर से फिर से उस लेवल को रेडिंगटन ने रिट्रेस किया। क्यों किया, यहाँ पे बायर ऑलरेडी इंटरेस्टेड है। ये जो जोन है अभी बायर जोन है, अभी तो इसमें फंसा नहीं है। अभी जो है एक सौ साठ के लेवल से फिर से ऊपर जाने की कोशिश है, ऑल टाइम हाई के ऊपर है, ऑल टाइम हाई ब्रेक करने वाला है, तो इसमें आप प्लान कर सकते हो। इसी तरह बहुत सारे स्टॉक्स है, आप सारे स्टॉक्स में अपना जो ट्रेड प्लान कर सकते हो। अगर मैं आपको सारे स्टॉक्स एक एक करके एनालिसिस करके दिखाऊँ तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। आपको खुद बैक टेस्टिंग करके देखना होगा कि कौन सा स्टॉक्स कौन से जोन पे है, बायर जोन पे है, सेलर जोन पे है, कौन से जोन पे है। आप इसमें ऑप्शन भी कर सकते हो, स्विंग भी करते हो, पोजीशन भी, सारे ट्रेडिंग टाइप्स आप पे आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। बस आपको देखना होगा कि जोन कौन सा है, आइडेंटिफाई करो। कोई इंडिकेटर की जरूरत नहीं, आप वॉल्यूम लगाओ, वॉल्यूम से आपको पता चल जाएगा कितने सारे बायर इसमें इंटरेस्टेड है या कितने सारे सेलर इंटरेस्टेड है। तो आप वॉल्यूम लगाओ और जोन को आइडेंटिफाई करो। अभी हम वीडियो के सेकंड पार्ट में जाएंगे, वो है क्रूशियल नंबर। आपको क्रूशियल नंबर फिगर आउट करना होगा। अभी हम इस पॉइंट के बारे में बात करेंगे, वो है क्रूशियल नंबर। क्रूशियल नंबर क्यों इंपॉर्टेंट है? पहले में जो ट्रेड होता था उसमें क्या होता था, उसमें चार्ट नहीं होते थे, कैंडलस्टिक नहीं होते, कुछ भी नहीं होते, उसमें सिर्फ नंबर के ऊपर बेस करके वो अपना ट्रेड पंच करते थे। अगर उनको एक नंबर दिख गया, उस नंबर पर अगर पोटेंशियल दिख रहा है, अगर वो नंबर ऊपर ही सस्टेन करते तो उस नंबर पर अपना जो ट्रेड वो पंच करते थे। तो उसमें कोई चार्ट देखने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको प्राइस को आइडेंटिफाई करना आना होगा, प्राइस कहाँ पे है, प्राइस क्या है। अगर आपने प्राइस को अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया, प्राइस कहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा है, कहाँ पे उसको स्ट्रांगनेस नजर आए, अगर आपने उस चीज़ को आइडेंटिफाई कर लिया तो आप किसी भी स्टॉक्स में कर सकते हो या इंडेक्स में भी कर सकते हो। अगर मैं आपको इंडेक्स में एग्जांपल दिखाऊँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो, इसका मतलब ये नहीं आप इंडेक्स में ट्रेड करो, ऑब्वियसली not, आपको इंडेक्स में नहीं करना है। बस आपको मैं पॉइंट दिखाती हूँ, जैसे कि बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी को अगर हम देखें तो bank Nifty fifty one thousand से क्या हुआ, बैक किया, मतलब रिवर्स किया। तो फिफ्टी वन थाउजेंड एक क्रूशियल नंबर है, इसलिए यहाँ से मतलब रिवर्स किया। ठीक उसी तरह अभी तो कंसोलिडेशन में फंसा है, ठीक उसी तरह फिफ्टी थ्री थाउजेंड जो लेवल है उसके लिए एक resistance है, वो कहाँ से घुमा, आप अगर देखो तो वो कहाँ से घुमा, almost fifty four thousand five hundred से घूम गया। तो ये जो नंबर है एक support और resistance की तरह काम करता है, आपको सिर्फ देखना होगा। ठीक उसी तरह अगर हम निफ्टी में देखो तो निफ्टी कहाँ से घुमा, ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर थाउजेंड के नीचे तक आया, लेकिन उसका जो मेन नंबर है वो ट्वेंटी फोर थाउजेंड है। Twenty three thousand eight hundred से क्या हुआ, निफ्टी घूम गया। अभी निफ्टी का जो प्राइस है twenty four thousand four sixty nine, मतलब twenty four thousand five hundred एक उसके लिए क्रूशियल नंबर है। ठीक उसी तरह ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एक क्रूशियल नंबर है। इस नंबर को आपको देखना होगा। जब स्टॉक्स एक नंबर के बीच में होता है, जैसे कि स्टॉक्स एक नंबर के बीच में होता है तो वहाँ पे वो कैसा बिहेव कर रहा है, वहाँ पे स्ट्रॉन्गनेस दिखा रहा है, वहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है या वहाँ पे बार बार सेलिंग आ रहा है, आपको ये देखना होगा। जब uh, जब स्टॉक्स एक भैया इंडेक्स एक प्राइस में होता है तब यहाँ पे क्या होता है, वॉलेटिलिटी होता है। वॉलेटिलिटी क्यों? क्योंकि बायर भी इंटरेस्टेड है, सेलर भी इंटरेस्टेड है। जब ऊपर के लेवल में जाते हैं तो वो लोग शॉर्ट कर देते हैं, जब नीचे के लेवल पे आते हैं वो लोग बाई कर देते हैं। तो इसमें क्या होता है, वॉलेटिलिटी मिलता है। इसमें जो ऑप्शंस बायर होता है उनका प्रॉफिट होता है। आप अगर ऑप्शन बाइंग करते हो तो आपको क्या क्या देखना होगा, वॉलेटिलिटी देखना होगा। अगर वॉलेटिल नहीं है तो उसमें क्या होगा, आपका प्रॉफिट नहीं होगा, मतलब उसमें आपका बार बार स्टॉप लॉस हिटेड होगा। तो ये आपको देखना होगा। इसलिए आप क्या कर सकते हो, आप जो प्राइस है मतलब प्राइस है उस प्राइस को आप अच्छे से देखो कौन से प्राइस पे है और कहाँ से एक ट्रेंडिंग मूव देखने को मिलेगा। जैसे कि कल के दिन हमें एक ट्रेंडिंग देख, मूव देखने को मिला। मैं आपको और एक एग्जांपल दिखाती हूँ। आज के दिन का जो ट्रेंडिंग है वो है I T. I T में बहुत अच्छा पॉइंट हमें देखने को मिला। मैं आपके यहाँ पे आपको दिखाती हूँ। मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया था शॉर्ट्स पे, उस पर बोला था कि I T में हमें बेरिशनेस देखने को मिला, इसलिए मैंने I T में प्लान नहीं किया क्योंकि ट्रम्प का डर सब में है, आपको तो पता ही है अगर ट्रम्प जीत जाता है तो I T में उसका प्रभाव देखने को मिला है। लेकिन ऑलरेडी क्या होता है स्टॉक मार्केट में, क्या होता है स्टॉक मार्केट में होने से पहले ही दिख जाता है, ये हमें सबको पता है कि कुछ होगा उसका इम्पैक्ट फिर से देखने को मिलता है। जैसे कि आ, हमारा इलेक्शन ही देखिए, एग्जिट पोल क्या हुआ, पहले ही हमें मार्केट में उछाल देखने को मिला, लोगों को एक माइंडसेट है बी जे पी जाएगा, लेकिन क्या हुआ जब बीच बीच आया तब मार्केट फिर से नीचे आ गया। तो ये सेम उसी तरह यू एस ए मार्केट में भी सेम एक डर है कि हाँ ट्रम्प जीत जाएगा तो उसका इंपैक्ट पड़ेगा, लेकिन इलेक्शन होने से पहले उसका इंपैक्ट हमारे इंडिया मार्केट में दिख गया, मतलब I T में दिख गया। तो I T को अगर हम अच्छे से एनालिसिस करें, मैं आपको I T में एक पॉइंट दिखाना चाहती हूँ जो मैंने सुबह देख के मैं खुद चौंक गई, वो है फोर्टी थाउजेंड का जो लेवल। I T कहाँ से घुमा, फोर्टी थाउजेंड लेवल से घूम गया I T. मतलब फोर्टी थाउजेंड ऐसा लेवल है जहाँ से I T में एक पोटेंशियल देखने को मिला, ऑलमोस्ट टू थाउजेंड पॉइंट। आप देख सकते हो दो दिन में two thousand point I T ने मूव कर दिया, फोर्टी थाउजेंड से डायरेक्ट फोर्टी टू थाउजेंड तक चला गया I T. मतलब ये जो पॉइंट है, ये जो नंबर है, कितना क्रूशियल नंबर है। आज अगर आपको ये पता चल जाता तो ऑब्वियसली आप I T में ट्रेड कर सकते हो। मैंने बच्चे से एनालिसिस नहीं किया, मैं मैंने खुद ये सारे ट्रेड मिस कर दिए, मतलब I T में मैंने मिस कर दिए। मुझे लगा कि बैंक्स में ही करना चाहिए, बैंक्स का पोटेंशियल भी ऑब्वियसली है, उसमें भी ऐसा नहीं कि नहीं है, बट I T का पॉइंट मैंने मिस कर दिया। तो आप सोच सकते हो कितना मतलब इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, मतलब ये नंबर कितना इंपॉर्टेंट है। जैसे फोर्टी फोर्टी थाउजेंड एक लेवल है, अभी ऊपर का जो लेवल वो सब में Resistance देखने को मिलेगा, जैसे कि forty forty two thousand एक फाइव हंड्रेड एक Resistance है, अगर फिर से ये ऑल टाइम हाई लगाता है तो उसमें भी हमें Resistance देखने को मिलता है। तो ऐसे करके हम क्या करते हैं, एक क्रूशियल नंबर को हम पकड़ते हैं, उसको भी हम एज ए Support और एज ए Resistance के रूप में देखते हैं। अगर आप स्टॉक्स में करते हो तो स्टॉक्स में आप ये चीज़ अच्छे से देखो कि ये जो स्टॉक्स है कौन से नंबर पे है।
ये स्टॉक्स टू हंड्रेड के नंबर पे है, वन हंड्रेड नंबर पे है, कौन से नंबर पे है। हमने कभी नोटिस किया एक स्टॉक नीचे आया, एकदम नीचे आ रहा है, फिर अचानक से ऊपर चला जाता है। क्यों चला जाता है? क्योंकि एक ऐसा नंबर है, इसमें जो बायर है वो इंटरेस्टेड हुआ, मतलब बड़े प्लेयर, वहाँ से उन्होंने क्या किया, बाय किया। वो लोग ऐसे तो नहीं एकदम अचानक से बाय करेंगे, ऑब्वियसली उनका एक नंबर होता है, उसके हिसाब से वो अपना ट्रेड पंच करते हैं। तो आपको ये जो नंबर का खेल है आपको समझना होगा कि प्राइस कौन सी जगह पे है, कहाँ पे क्या कर रहे हैं। कभी कभी हम देखते हैं स्टॉक्स के ऊपर भी बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं, अगर मैं आपको दिखाती हूँ तो उसमें भी नंबर आपको देखना होगा। मैं आपको रेड लिस्ट रेड लिस्ट में भी इतने सारे स्टॉक्स नहीं है। ये जो बोरोसिल है अभी कितना प्राइस चल रहा है, फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड क्या है, क्रूशियल नंबर है, है ना। तो फाइव हंड्रेड के ऊपर अगर सस्टेन करते हैं तो ये स्ट्रॉन्ग है। ठीक उसी तरह और सारे स्टॉक्स है, मैं आपको अगर यहाँ पे ले जाती हूँ तो यहाँ पे भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं, तो इसमें भी हमें नंबर देखना होगा। ये आई सी आई सी आई बैंक, ऐसा नहीं कि आप आई सी आई सी आई बैंक में ट्रेड कर लो, मैं बस नंबर देख रही हूँ। Thirteen hundred level, Federal Bank two hundred के ऊपर है, मतलब क्या स्ट्रॉन्ग है टू हंड्रेड के ऊपर। जब ये टू हंड्रेड के नीचे आ जाएगा तब ऑब्वियसली, ऐसा नहीं कि आप नंबर देख के डायरेक्ट कूद जाओगे, नहीं, आपको जो स्ट्रक्चर है वो भी देखना होगा, कैंडल भी देखना होगा, क्योंकि हम ट्रेडर है, हम ऐसे तो डायरेक्ट बाय करके रख तो नहीं सकते। मतलब अगर आप अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आप ये चीज़ कर सकते हो, सब कुछ देख के आप ऐसे बुक करके रख सकते हो, मतलब होल्ड करके रख सकते हो। बट एज ए ट्रेडर हमें हमें क्या करना है, हमें एग्जिट भी करना है। तो हमें ये चीज़ का ध्यान रखना होगा कि प्राइस कौन सी जगह पे है और कहाँ पे सस्टेन कर रहा है। जैसे कि P N B, P N B hundred के ऊपर है, मतलब क्या स्ट्रॉन्ग है। ये भी अगर जम्मू कश्मीर बैंक, ये भी हंड्रेड के ऊपर है, ये सब पी एस यू बैंक है। मैं आपको ऐसे ही दिखा रही हूँ छोलो फिन, ताकि आपको चीज़ें क्लियर हो कि कहाँ पर है। S B I life sixteen hundred के ऊपर है, बाय मत करो, बस देखो। S B I card seven hundred में सस्टेन कर रहा है, कहाँ पे सेवन हंड्रेड के नीचे क्लोजिंग होता है, ऊपर क्लोजिंग होता है, कहाँ पे क्लोजिंग होता है। आपको ऐसे स्टॉक्स को आइडेंटिफाई करना होगा, कौन सा स्टॉक्स कहाँ पे और कहाँ पे क्या अपना जो ट्रेड वो कर रहा है। जैसे कि अदानी ग्रीन, थोड़ी देर पहले मैंने इसको सेवनटीन हंड्रेड के में देखा था, अभी सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटी चला गया, मतलब क्या बायर इंटरेस्टेड है, इसलिए सेवनटीन हंड्रेड से फिर से बाइंग हुआ, तो इसलिए सेवनटीन हंड्रेड टू चल रहा है, तो ट्वेंटी चल रहा है, मतलब ट्वेंटी पॉइंट का इसमें अभी हमें मूवमेंट देखने को मिला। तो ये अभी लाइव मार्केट चल रहा है, मैं आपको लाइव मार्केट में ये वीडियो बना रही हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर होगा। मैं आपको ट्रेड करके भी बताऊंगी, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ यहाँ पे आपको सिर्फ ज्ञान दे रही हूँ, ऑब्वियसली not, मैं आपको ट्रेड करके भी बताऊंगी ताकि आपको अच्छे से क्लियर होगा। लाइव ट्रेडिंग में आपको एक वीडियो बना के दिखाऊंगी जहाँ पे एक्चुअली हम कैसे इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं और क्या क्या चीज़ को हम देखते हैं, ताकि आप भी अच्छे से इस पर इंट्राडे ट्रेडिंग कर, कर सकते हो। कि लोग, बहुत सारे लोग ऑप्शंस पे उनका लॉस हो रहा है, तो ऑप्शंस को मैं बोलती हूँ कि आप ऑप्शंस मत ही करो, आप स्टॉक्स में देखो, स्टॉक्स में बहुत सारे पोटेंशियल है। अगर आपने अच्छे स्टॉक्स को फिगर आउट करना सीख लिया तो आप स्टॉक्स में अच्छे से कर सकते हो। ऐसा नहीं कि उसमें स्टॉप लॉस हिट नहीं हो, ऑब्वियसली होता है, बट आप अगर अच्छे से उसको फिगर आउट कर पाते हो, अगर स्टॉप लॉस सब कुछ मेंटेन कर पाते हो, तो उसमें आपका जो पॉइंट वो पॉजिटिव देखने को मिलेगा। तो इसी तरह हम क्या करते हैं, जोन को आइडेंटिफाई करते हैं। जोन का जो पॉइंट I hope आपको अच्छे से मालूम हुआ होगा। आप बैक टेस्टिंग करिए। मैं आपको अगर स्टॉक दिखाने जाऊँ तो कितने सारे स्टॉक्स हैं मेरे वॉच लिस्ट में, बहुत सारे हैं, और सब अगर मैं दिखाने जाऊँ ये वीडियो पाँच घंटे का बन जाएगा। लेकिन आप खुद करो, आपके वॉच लिस्ट में जितने सारे स्टॉक्स हैं उसको देखो कहाँ पे है, कौन से जोन पे। एक दो स्टॉक्स को देखो, सारे को देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक दो स्टॉक्स को देखो कहाँ पे है, सेलर जोन पे है, बायर जोन पे है, कौन से जोन पे है, कंसोलिडेशन जोन पे है, और मैं कहाँ पे प्लान कर सकता हूँ। आप उस जोन को आइडेंटिफाई करो और साथ ही साथ ये भी देखो उसका नंबर क्या है, क्रूशियल नंबर कौन से नंबर पे है, सेवन हंड्रेड नंबर पे है, टू हंड्रेड नंबर पे है, कौन से नंबर पे है, तो क्रूशियल नंबर भी देखो। आप ऐसे बैक टेस्टिंग करो।
आप कमेंट में बताओ आपने क्या क्या स्टॉक्स में ऊपर प्लानिंग की है और कौन से स्टॉक्स कौन से जोन पे है, ताकि मुझे पता चले कि आप अपने जो काम बहुत अच्छे से कर रहे हो, आप होमवर्क कर रहे हो। आज की इस वीडियो में हमने इस पॉइंट के बारे में डिटेल में डिस्कस किया। इसके पॉइंट के ऊपर मैं और भी बता सकती हूँ, मैं नेक्स्ट वीडियो में और सारी चीज़ आपके ऊपर आपके लिए लाऊंगी। आज का ये वीडियो इतना ही, thank you.